Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग सिनोनिम का पार्ट 15 करेंगे। इससे पहले के सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल है। आई होप आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले वर्ड की तरफ। पहला वर्ड है रिटीसेंट। रिटीसेंट का मतलब है ऐसा व्यक्ति who is not wanting to tell people about things, मतलब ऐसा पर्सन जो कि रिजर्व्ड है, जो लोगों को अपनी बातें बताने का इच्छुक ना हो, जो अल्पभाषी हो, कम बोलता हो, उसे बोलेंगे रिटीसेंट। ऑप्शंस पे आते हैं। ऑप्शन ए इज सेंसिटिव, मतलब ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा संवेदनशील है, जो लोगों की भावनाएं और लोगों की समस्याओं को समझता हो, उसे बोलेंगे sensitive. Option B is secretive. Secretive मतलब गोपनशील व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जिसका स्वभाव ऐसा हो कि वो बातों को छुपा लेता हो दूसरों से, उसे बोलेंगे secretive. Option C is not feeling well, मतलब जब तबीयत ठीक ना हो। And option D is not saying much, मतलब ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा नहीं बोलता, जो रिजर्व्ड है, जो अल्पभाषी है। तो मैंने आपको सभी ऑप्शंस बता दिए और ये जो वर्ड है रिटीसेंट, इसका सही आंसर होगा option D not saying much, मतलब ऐसा व्यक्ति जो अल्पभाषी है, जो कम बोलता है और जो अपनी बातें दूसरों को बताने का इच्छुक ना हो, उसे बोलेंगे रिटीसेंट। आगे बढ़ते हैं। Next word is apprise. Apprise का मतलब है टू इन्फॉर्म और टेल और टू नोटिफाई, मतलब किसी को खबर देना, किसी को कोई सूचना देना, इसे बोलेंगे अप्राइज। ऑप्शंस पे आते हैं। ऑप्शन ए इज इन्फॉर्म, मतलब सूचना देना, खबर देना। Option B is estimate. Estimate का मतलब है सभी तथ्यों के बिना किसी वस्तु के आकार, उस वस्तु की कीमत आदि का अनुमान लगाना या फिर आकलन करना, मतलब बिना सारे फैक्ट्स को जाने हुए, बिना तथ्यों को जाने हुए उस वस्तु या किसी भी प्रकार के व्यक्ति या किसी भी चीज़ की पूर्व धारणा अपने मन में बना लेना, इसी को बोलते हैं estimate. Option C is admire, मतलब किसी के प्रति आदर व प्रशंसा का भाव रखना। And option D is require, मतलब आवश्यकता होना। तो मैंने आपको चार ऑप्शंस बता दिए और ये जो वर्ड है अप्राइज, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए इन्फॉर्म, टेल और नोटिफाई।
आगे बढ़ते हैं। Next word is unceremonious. Unceremonious का मतलब है कोई ऐसी चीज़ या कोई ऐसा काम जो कि अचानक हो जाए, जो अनौपचारिक हो और बेतकल्लुफ का हो, उसे बोलेंगे अनसेरेमोनियस। ऑप्शंस पे आते हैं। Option A is impolite. Impolite का मतलब हो जाएगा रूड, मतलब अभद्र या फिर अशिष्ट। Option B is informal. Informal का मतलब है अनौपचारिक, बेतकल्लुफ का। ऑप्शन सी इज इनकम्प्लीट, मतलब अधूरा या अपूर्ण। And option D is irregular, मतलब अनियमित। तो मैंने आपको चारों ऑप्शंस बता दिए और ये जो वर्ड है अनसेरेमोनियस, इसका सही आंसर है ऑप्शन बी इनफॉर्मल, मतलब अनौपचारिक। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड इज ट्रीजन। देखिए ट्रीजन का मतलब है देश से विश्वासघात करने वाला व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जो कि गद्दारी करे, देशद्रोही करे, उसे बोलते हैं ट्रीजन। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई व्यक्ति अपने देश की जानकारी किसी दूसरे देश में पहुंचा रहा है तो वो देशद्रोही का काम कर रहा है, गद्दारी कर रहा है अपने देश के साथ, इसी को बोलते हैं ट्रीजन। ऑप्शंस पे आते हैं। Option A is absurdity. Absurdity का मतलब है बेतुकापन या असंगति। ऑप्शन बी इज डिसलॉयल्टी, मतलब अनफेथफुलनेस, अपने देश के साथ गद्दारी या किसी व्यक्ति के साथ गद्दारी। ऑप्शन सी इज डिसऑनेस्टी, मतलब बेईमानी या धोखा। And option D is deception, इसका मतलब भी होता है किसी को धोखा देना। तो मैंने आपको चार ऑप्शंस बता दिए और ये जो वर्ड है ट्रीजन, इसका मतलब हो जाएगा ऑप्शन बी डिसलॉयल्टी, मतलब गद्दारी, देशद्रोही। आगे बढ़ते हैं। Next word is amiable. Amiable का मतलब है फ्रेंडली या फिर प्लेजेंट, मतलब मैत्रीपूर्ण या फिर ऐसा व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा मिलनसार हो, जो घुल मिल के रहता हो सबसे। ऑप्शंस पे आते हैं। Option A is popular. Popular मतलब जो बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हो, जो अधिकतर लोगों को पसंद हो। ऑप्शन बी इज जेनरस, मतलब काइंड या फिर उदार। Option C is friendly. Friendly मतलब जो मिलनसार हो, जो मैत्रीपूर्ण हो, जो प्लेजेंट हो। And option D is reasonable, मतलब जो उचित हो, सेंसिबल हो या प्रैक्टिकल हो। तो मैंने आपको सभी ऑप्शंस बता दिए और ये जो वर्ड है एमिएबल, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी फ्रेंडली, मतलब मिलनसार या मैत्रीपूर्ण। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ कुछ वर्ड्स डिस्कस किए। आई होप आप सभी को ये सारे ही वर्ड्स क्लियर होंगे कि इन वर्ड्स का क्या मीनिंग है। अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके भी देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेगी। फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.